सभी दर्शकों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत व अभिनंदन करता हूं हमारे YouTube channel पर। और दोस्तों, जैसा कि आपने हमारे प्रीवियस टू एपिसोड्स को देखा होगा, जिसमें मैंने आपको भाग्यशाली आयु वर्ष व भाग्यशाली वर्ष यानी कि कैलेंडर के हिसाब से जो हमारा वर्ष अभी जैसे 2023 चल रहा है, तो आगे कौन से वर्ष आपके लिए अच्छे रहेंगे, इस विषय में मैंने काफ़ी जानकारी आपको दी है। आज की इस वीडियो में चार राशियों के बारे में विशेष रूप से चर्चा करूंगा। आपको बताऊंगा कि आखिर कौन सी वो राशियां हैं जिनका भाग्य चमकेगा और शुभ रूप में चमकेगा। तो इसलिए जुड़े रहिए, वीडियो को पूरा देखिए, अंत तक देखिए, काफ़ी कुछ सीखने को समझने को आपको प्राप्त होगा। मित्रों, ज्योतिष एक प्रॉपर विज्ञान है। बहुत सारे लोग हमारे पास आते हैं, परेशान होते हैं, दुखी होते हैं और उनका प्रश्न होता है कि क्या गुरुजी हमारा पूरा जीवन ऐसा ही जाएगा, क्या गुरुजी हमारे हमारे को कभी खुशी नहीं मिल पाएगी, क्या हमारा जीवन ऐसी स्ट्रगल में निकलेगा। तो आज मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ग्रहों का प्रभाव है। ग्रह जब स्वयं परिवर्तित होते रहते हैं अच्छे और बुरे रूप में, तो आपका जीवन एक जैसा कैसा निकल सकता है, उसमें भी परिवर्तन आएगा। मैं आज के कोट के रूप में आपको ये कहना चाहता हूं कि दूसरे से घृणा करने वाले लोग, दूसरे से ईर्ष्या करने वाले लोग, बैर रखने वाले लोग असंतोषी होते हैं। क्रोध, सभी बातों में शंका करने वाले और दूसरों के धन से जीविका निर्वाह करने वाले लोग सदा दुखी ही रहते हैं, कभी खुश नहीं रह पाते, क्योंकि आपने अपने मन को कमांड क्या दे दी, नेगेटिव। तो उस चीज को निकालना बहुत जरूरी है। जब तक वो नहीं निकलेगी तब तक आपका कुछ नहीं हो सकता। आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले आपसे बात करते हैं सिंह राशि। जी हाँ, सिंह राशि के दर्शकों, कैसा रहेगा आपके लिए कौन भाग्यशाली आयु वर्ष और भाग्यशाली वर्ष। तो सबसे पहले आपको बता देता हूं आयु वर्ष, लकी ईयर आपके लिए अच्छा जो लकी ईयर मुझे यहां पर नजर आता है, एक तो 24 वर्ष। अगर आप अपनी आयु के 24वें वर्ष में हैं, आप अपनी आयु के 28वें वर्ष में हैं, आप आयु के 30वें वर्ष में हैं, या फिर आप आयु के 32 या फिर 33 वर्ष में हैं, या फिर आप अपनी आयु के 36 वर्ष में हैं, या फिर अपनी आयु के 39 वर्ष में हैं, यानी कि 39। ये साल आपके लिए बहुत बेहतरीन है आयु वर्ष, यानी कि आपको तो बहुत सारे मिल गए सिंह राशि वालों। और अभी यहीं नहीं रुक रहा मैं, अभी आगे भी हैं।
अब आपसे बात करेंगे, अगर आप अपनी आयु के इकतालीसवें वर्ष में हैं तो भी आपको बहुत अच्छा लाभ प्राप्त होगा। और यदि आप बयालीस वर्ष में हैं, आप चौवालीस वर्ष में हैं, छियालीस वर्ष में हैं, या फिर आप अपनी आयु के सत्तावन वर्ष या फिर आप अपनी आयु के 59वें वर्ष में हैं तो आपका भाग्य चमकेगा। अब बात करते हैं आपके लिए इंग्लिश कैलेंडर के हिसाब से कौन से ईयर फेवर आएंगे। तो सबसे पहले बात करना चाहता हूं सिंह राशि के लिए कि वर्ष 2023 फेवरेबल है, 24 भी फेवरेबल है, 2025 भी फेवरेबल है, 2026 मुझे ठीक नहीं दिखाई देता, 27 भी मेरे को अच्छा दिखाई देता है, 28 मेरे को अच्छा दिखाई देता है, 29 ठीक नहीं है, 2030 मुझे आपके लिए ठीक दिखाई देता है, 2031 मुझे आपके लिए बहुत अच्छा दिखाई देता है, क्योंकि उस समय पर देवगुरु बृहस्पति काफ़ी मजबूत स्थिति में आ जाएंगे, बहुत ज़्यादा पावरफुल स्थिति में आ जाएंगे। तो ये आपके लिए कैलेंडर के हिसाब से अच्छे वर्ष हैं। और कौन से वर्ष में आपको सावधान विशेष रहना है ये भी सुन लीजिए, 2028 और 2029 में। इसमें आपको अपना ध्यान, अपने पिता के स्वास्थ्य का ध्यान, विशेष रूप से बैक पेन, सर दर्द, इस प्रकार की जो पीड़ा है वो आपका विशेष रूप से तनाव का कारण बनेगी, ये मैं आपको स्पष्ट रूप से कह देना चाहता हूं। तो दोस्तों सिंह राशि के कुछ इस प्रकार के रहेंगे भाग्यशाली वर्ष। बाकी हम हर वर्ष का प्रेडिक्शन करते हैं क्योंकि और भी बहुत सारे ग्रह हैं जिनका रोल रहता है, जिनके अकॉर्डिंग यहाँ पर प्रेडिक्शन फल बदल जाया करते हैं। अब आपसे बात करना चाहूंगा सिंह के बाद कन्या राशि के विषय में। जितने भी जातक अभी मुझे कन्या राशि के सुन रहे हैं, आपके लिए मैं ये कहना चाहता हूं दोस्तों कि बहुत बेहतरीन फल आपको प्राप्त होगा। आपके लिए कुछ बहुत बेहतरीन वर्ष रहेंगे जिसमें आपको काफ़ी अच्छा लाभ प्राप्त होगा। जैसे अगर आप उनतीस वर्ष में हैं, आप तीस वर्ष में हैं, चौंतीस में हैं, आप अड़तीस में हैं, आप उनतालीस वर्ष में हैं, आप तैंतालीस वर्ष में हैं, तो आप पैंतालीस वर्ष में हैं, आप सैंतालीस वर्ष की आयु में हैं, आप बावन वर्ष की आयु में हैं या आप छप्पन वर्ष की आयु में हैं, आपको बहुत अच्छा लाभ प्राप्त होगा। ये मैं कन्या राशि के सभी दर्शकों से अपनी वीडियो के माध्यम से कह देना चाहता हूं। और अगर अब हम इंग्लिश कैलेंडर के हिसाब से बात करें तो ये कहा जा सकता है कि आपके संतान के लिए, आपके बुद्धि के लिए, वर्ष 2023, 24 और 25 के पहले चार महीने अच्छे नहीं हैं, क्योंकि शनि महाराज डाउन स्थिति में है। अगर हम बात करें आपके दाम्पत्य जीवन में सुख सुविधाओं के दृष्टिकोण से, तो भी आपका ये साल अच्छा नहीं है। 23 और 2024, 2025 के पहले चार पाँच महीने। अगर हम बात करें 2025 से जून महीने से आपकी ग्रह स्थिति अच्छी हो जाएगी और फिर 2026 आपके लिए काफ़ी ज़्यादा फेवरेबल रहेगा और उन्नतिवर्धक रहेगा। 2027 आपके लिए शनि ग्रह के द्वारा अच्छा रहेगा और 26 आपके लिए देवगुरु बृहस्पति के द्वारा अच्छा रहेगा। यदि हम बात करें 2029 व 30 की, तो 29 आपके लिए ठीक है, देवगुरु बृहस्पति के द्वारा भी ठीक है, शनि के द्वारा 25% फेवरेबल रहेगा, पर गुरु के लिए 29वां वर्ष आपके लिए अच्छा है। उसके बाद 2032 जो वर्ष रहेगा वो भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा फेवरेबल पत्री अनु, अनुसार मुझे दिखाई देता है। और 2031 आपके लिए शनि ग्रह के द्वारा बहुत अच्छा रहेगा, 32 भी आपके लिए शनि ग्रह के द्वारा अच्छा रहेगा। अब मैं आपसे बात करना चाहूँगा नेक्स्ट राशि, और वह रहेगी कन्या के बारे में हमने बात करी और सिंह राशि के बारे में हमने बात करी। दोस्तों, विशेष रूप से जितने भी जातक अभी मुझे तुला राशि के सुन रहे हैं, आप ध्यान से समझ लीजिए, अब फल आपके लिए प्रारंभ हो रहा है। अगर आप अपनी आयु के 16 वर्ष, 27 वर्ष, 28, 32, 34, 35, 39, 40, 41 या 42वें वर्ष में हैं तो आपका विशेष कार्य सिद्ध होगा, ऐसा आपकी पत्रिका यहाँ पर इशारा कर रही है। ये आपके लिए भाग्यशाली आयु वर्ष है। अब अगर मैं बात करूं भाग्यशाली कैलेंडर के हिसाब से आयु वर्ष, तो 2023, 24, 25, 26, 27, 28 ये आपके लिए बहुत अच्छा है। 29, 30 आपके लिए डाउन रहेगा और 2031, 2032 ये भी आपके लिए कोई विशेष लाभकारी नहीं दिखाई देते। कुछ इस प्रकार का जो गोचरीय प्रभाव है वो यहाँ पर तुला राशि में निकल के आ रहा है। अब मैं यहाँ पर आपसे बात करना चाहता हूँ वृश्चिक राशि के बारे में। देखिए, वृश्चिक राशि जो होती है, ये राशि रूल्ड बाय होती है मंगल, और मंगल के द्वारा जो आपको भाग्य उन्नति के वर्ष प्राप्त होंगे वो है 25वां, 33वां वर्ष, 35वां वर्ष, 37 और 42 वर्ष। अगर आप अपनी आयु के इस पड़ाव में हैं तो निश्चित तौर पर आपको लाभ प्राप्त होगा। और साथ में अगर हम कैलेंडर के हिसाब से बात करें वृश्चिक राशि वालों के लिए, तो मैं ये कहना चाहता हूं कि वर्ष 2023, 2024 और 2025 आपके लिए 60 परसेंट तक शनि ग्रह के द्वारा फेवरेबल दिखाई पड़ता है। उसके बाद 2026 के बचे हुए छः महीने और 2027 और 28 ये भी आपके लिए शनि ग्रह के द्वारा 60 फीसदी तक फेवरेबल दिखाई देता है। और फिर दो हज़ार उनतीस और 30 आपके लिए कष्टकारी रहेगा और 2031 और 32 आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा, पर दाम्पत्य जीवन के लिए अच्छा नहीं होगा। अब इसमें भी अगर हम कुछ कैटेगराइज करें, कुछ और ग्रहों का कॉम्बिनेशन बनाएं, तो मैं ये कहना चाहता हूं कि 2026 ये एक आप ज़रूर नोट कर लें, बहुत ज़्यादा आपके लिए महत्वपूर्ण और निर्णायक दिखाई देता है, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति आपके भाग्य को पूर्णतः चमकाएंगे। और 2027 आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, इसमें भी देवगुरु आपके कैरियर को, कर्म को, उन्नति को, प्रमोशन को चमकाएंगे। और 2028 आपके लिए व्यापार के लिए, लाभ के लिए, विदेशों के लिए बहुत अच्छा दिखाई देता है। 29 थोड़ा आपके लिए कम है, पर 2030 को आपके देवगुरु बृहस्पति 50 फीसदी तक संभालेंगे, ये मैं आपसे कहूँगा। और 2031 तो धन धान्य के दृष्टिकोण से आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। तो दोस्तों ये है आपके भाग्यशाली वर्ष। अगर आप भी Kundli बनवाना चाहते हैं, दिखाना चाहते हैं, पूजा पाठ या रथ लेना चाहते हैं तो संपर्क कर सकते हैं। नमस्कार, धन्यवाद।